यूँ तो भारत राजा महाराजों का देश रहा है, जहाँ बहुत से अलग अलग राजा हुए। कई राजा आज भी लोगों को याद है और कुछ के बारे में बहुत से लोग जानते तक नहीं। राजाओं के अलग अलग शौक भी हुआ करते थे। ऐसे ही पटियाला के राजा भूपिंदर सिंह अपनी रंग मिजाजी के लिए मशहूर रहे। इस रंगीन मिजाजी के सच्चे किस्से आपको चौंका देंगे। पटियाला के इन महाराजा की गतिविधियों का ज़िक्र महाराजा भूपिंदर सिंह के दीवान जर्मनी दास ने अपनी किताब महाराजा में किया है। आपको बता दें कि राजा साहब ने पटियाला में लील भवन या रंगरलियों का महल बनवाया था, जहाँ केवल निवस्त्र लोगों को ही प्रवेश मिलता था। यह महल पटियाला शहर में भूपेंद्र नगर जाने वाली सड़क पर बारादरी बाग के करीब बना हुआ है। महल का एक खास कमरा महाराजा के लिए रिजर्व था। कमरे की दीवारों पर चारों तरफ़ बने चित्रों में सैकड़ों तरफ़ से आसनों में प्रेम कलाप में डूबे औरत पुरुष को दिखाया गया है। कमरे को हिंदुस्तानी ढंग से सजाया गया है। फर्श पर कीमती जवाहरात जड़े मोटे मोटे कालीन बिछे हैं। महाराज के भोग विलास का पूरा साजा सामान मौजूद है। महाराजा ने महल के बाहर एक स्विमिंग पूल बनवाया था। पूल इतना बड़ा था कि डेढ़ सौ मर्द औरत एक साथ नहा सके। यहाँ बड़ी शानदार पार्टियाँ होती थी। पार्टियों में सभी निर्वस्त्र होकर शामिल होते थे। इन पार्टियों में राजा अपनी प्रेमिकाओं को बुलाते थे जो उनके कुछ खास दोस्तों के साथ नहाती थी। इस पार्टी में उनके राज्य के अंग्रेज़ अधिकारी, उनकी पत्नियाँ और अन्य अंग्रेज़ी देसी महिलाएँ शामिल होती थी। दीवान जर्मनी दास ने महाराजा महारानी नामक बेस्ट सेलर बुक लिखी है, जिनमें उन्होंने खुलकर बताया है कि इस अवसर पर क्या होता था। महाराजा भूपिंदर सिंह का जन्म पटियाला में 12 अक्टूबर अठारह सौ इक्यानवे को मोती बाग पैलेस पटियाला में हुआ था। पिता महाराजा राजेंद्र सिंह की मौत के बाद राज्य के शासक भूपिंदर सिंह बने और उन्होंने 38 वर्षों तक राज किया। सिख परिवार में पैदा हुए इस शासक के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने 10 से अधिक बार शादी की और एक अनुमान के अनुसार उनके 88 बच्चे हुए थे।